आइए दोस्तों, अब फिर से सीखते हैं कि कोई medicine का नाम होगा, कोई सोल्ट का नाम है, उसे कैसे पहचानेंगे कि वो दवाई किस काम आएगी। आइए देखते हैं। अगर किसी medicine के पीछे आपको नाम, सोल्ट के नाम के पीछे ड्रोनेट मिले, ड्रोनेट कैसे मिले? जैसे इसमें मिला आपको ड्रोनेट, एलेंड्रोनेट या फिर ड्रोनेट, इसमें भी है एडी ड्रोनेट मिले या फिर राइज ड्रोनेट मिले एक्सेट्रा। मतलब जिसके पीछे आपको ये ड्रोनेट मिल गया उसका क्या काम है, वो क्या काम है, वो एक ग्रुप ऑफ medicine बन गया, उसे क्या बोला जाएगा, बाई फॉस्फोफोनेट ड्रग बोला जाएगा। वो एक स्पेशल टाइप की ड्रग हो गई है, उसे बोन रीअब्जॉर्प्शन इनहिबिटर भी बोला जाता है। अब इसका क्या मतलब है, मतलब कई बार बोन वीक हो जाती है, वीक होती कैल्शियम की कमी से होती है, या फिर एक स्पेशल टाइप की सेल होती है वो कैल्शियम को छोड़ती नहीं है या रिलीज करना चालू कर देती है, कैल्शियम रिलीज करती है वो बहुत ज़्यादा। मतलब इस तरीके से जो हड्डियों को, जो बोन्स को जो कैल्शियम की अमाउंट मिलनी चाहिए थी उसमें कमी देखने को मिलती है, वो बहुत कम मिल पाती है। तो उससे होता क्या है, वीक हो जाती है बोन और इजीली ब्रोकेबल हो जाती है। आज के ज़माने में देखा होगा, आजकल कोई गिरता है, गिरते ही हड्डियां टूट जाती है, इसका मतलब वो बोन वीक थी। पहले लोग गिरते थे, इस तरीके से गिर जाए, हाथ के बल, पैर के बल, ऊंचे से भी कूदते थे, तो इतनी जल्दी तो नहीं टूटती थी जितनी आज के ज़माने में टूट रही है। उसकी वजह वही है, अमाउंट ऑफ कैल्शियम कम हो रही है। ये कैल्शियम की अमाउंट एकमात्र फैक्टर नहीं है, और भी बहुत सारे फैक्टर हैं। कैल्शियम की अमाउंट हम ज़्यादा भी नहीं ले सकते, अगर ज़्यादा कैल्शियम ले लिया तो अंदर कैल्शियम जमा होना चालू हो जाएगा, स्टोन बना लेगा, पथरी जिसे बोलते हैं। तो इसके बाद जो एपिसोड आएंगे उसमें पता लगाएंगे कितनी अमाउंट आपको लेनी चाहिए, कैसे पता लगेगा कैल्शियम कितनी अमाउंट हमें मिल रहा है और कितनी लेनी चाहिए। ऐसे तो नहीं ले सकते कि तोल के ले लेंगे। मान लीजिए मैं बोलूँ आपको 20 एम जी लेना, 20 एम जी तो तोल के लेंगे नहीं आप, ठीक है, वो भी आएगा एपिसोड। पहले दवाइयों के बारे में जानते हैं। किसी सोल्ट के पीछे, दवाई के सोल्ट के पीछे डिपिन मिले, जैसे फिलोडिपिन मिल जाए, निनोडिपिन मिल जाए, एमनोडिपिन मिल जाए, मतलब पीछे डिपिन होगा तो वह क्या काम आएगी, एंटी हाइपरटेंसिव के काम आएगी, यानी कि हाइपरटेंशन को वो रोक देगी। मतलब हाइपरटेंशन होता क्या है, हाइपरटेंशन को रोकेगी कैसे, वो ड्रग्स एक टाइप की, वो कैसे रोकेगी, जो कैल्शियम की मूवमेंट है उसको स्लो डाउन कर देगी। कैल्शियम की मूवमेंट अगर स्लो डाउन हो गई तो फिर क्या करेगा, वो कैल्शियम अपने हार्ट तक पहुंचने में ज़्यादा टाइम लेगा या धीरे धीरे पहुंचेगा, जिससे जो हार्ट पे जो प्रेशर था ना वो प्रेशर कम हो जाएगा। इसलिए हाइपरटेंशन बोला था। हाइपर मतलब ज़्यादा, ज़्यादा हो गया था, तो उससे प्रेशर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। ठीक है जी, एंटी हाइपरटेंसिव, हाइपरटेंशन हो जाता है उससे।
अगला ग्रुप है इरामीन। इरामीन कैसे मिलेगा आपको? पीछे किसी के मिले तो फेनी इरामीन मिल जाए, क्लोरो मिल जाए या फिर ब्रोमो मिल जाए। पीछे वाला तो देखो ये सेम ही है, इनके पीछे मतलब क्लोरीन और ब्रोमीन से बढ़ती है। ये जनरल जब, अ, medicine बनाएंगे तो मैं फॉर्मेशन बताऊंगा कैसे बताई जा सकती है। बायोलो-, अ, बायोलॉजी में नहीं, ये केमिस्ट्री में बताई जा सकती है। केमिस्ट्री का रिएक्शन मैकेनिज्म जब बताया जाएगा तब बताया जाता है कि ये कैसे बन सकती है, किस प्रोसेस के थ्रू जा सकते हैं। देखो ये नाम तो बहुत आसान लगते हैं वैसे, फिर भी आप सोच रहे हो कि नाम तो मुश्किल है, फिर भी आसान कैसे, लेकिन इनको जब प्रिपेयर किया जाता है, पहली बार हम बना रहे होते हैं किसी लेबोरेटरी में, तब बहुत समस्याएं आती हैं। मैकेनिज्म हम ड्रॉ कर लेते हैं बहुत आसानी से, और वो जब प्रिपेयर करना बहुत मुश्किल हो जाता है। इंप्योरिटी भी इतनी ज्यादा आ जाती है उसमें, वो भी करेंगे चर्चाएं। अगर किसी के पीछे टीडिन मिल जाए, जैसे ओल्पोटिडिन, लोराटिडिन, लोराटाइड, ठीक है जी, या फिर डेस्ट्रीलोराटिडिन मिल जाए, तो कैसे आप पहचानेंगे इन चीजों को? देखो ये दो सोल्ट हैं, इन दोनों का एक ही काम होता है, और एक काम वो क्या होता है, ये एंटीहिस्टामिन का काम करती है, मतलब ये एलर्जी को रोक देगी। एक ये दवाइयों का ग्रुप है, दोनों एक ही काम आती हैं, एलर्जी को रोकने का काम करती हैं। एलर्जी जो फैल जाती है, एलर्जी को रोक देती हैं। ठीक है जी, आगे चलते हैं। टेरोल किसी के पीछे मिले, कैसे? सल्माटेरोल या फिर फर्मिटेरोल मिले, एल्बुटेरोल मिले, ये जो दवाइयों के नाम हैं, ये क्या करती हैं, इन्हें बोला जाता है ब्रोंकोडाइलेटर। ब्रोंकोडाइलेटर क्या काम आती है, यूज की जाती है किसके लिए, या तो ब्रोंकी और ब्रोंक्यूल्स आपको पता होगा। ब्रोंकी और ब्रोंक्यूल्स जो अपने, जब हम सांस लेते हैं, रेस्पिरेटरी सिस्टम की बात कर रहे हैं, जब सांस लेते हैं तो ब्रोंक्यूल्स मिलेंगे और ब्रोंकियाई भी मिलेंगे वहां पे। उनके साइज को कई बार इंक्रीज कर देती है medicine. साइज इंक्रीज करेगा तो blood flow, uh, sorry air flow या ऑक्सीजन का फ्लो आसानी से हो जाएगा, क्योंकि गैप ज्यादा हो गया। लेकिन हर बार ये उसका साइज नहीं बढ़ा पाती हैं, क्योंकि कई पेशेंट होते हैं मतलब जिस पे ये काम कर जाती, कई पे काम नहीं कर जाती। जैसे medicine हर एक आदमी पे अलग-अलग तरीके से काम करती है। हाँ, माना कि मेजोरिटी ऑफ medicine के जो काम है, फंक्शंस हैं, वो एक जैसे देखने को मिलते हैं, लेकिन हर आदमी पे वो भी वैलिड नहीं होती। अगर ऐसा होता तो जिंदगी में कोई भी दवाई किसी के भी रिएक्शन नहीं करती, वो करती हैं। उसकी वजह यह है कि अलग-अलग एंजाइम है, अलग-अलग हार्मोन है, अलग-अलग खाना पीना है, अलग-अलग एनवायरनमेंट में रहते हैं। ठीक है जी।
तो वो जो ब्रोंकियाई है या ब्रोंकियोल्स है उस पर अटैक करती हैं जाके, उसके साइज को बढ़ा भी सकती हैं, डायलेट कर सकती हैं। तो उससे क्या हो जाता है, एयर फ्लो इंक्रीज होता हो जाता है लंग्स में। लंग्स में एयर फ्लो आना जाना लंग्स में ऑक्सीजन का और कार्बन डाइऑक्साइड का क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, जिससे हम इस समस्या से निजात पा लेते हैं, बच जाते हैं। ठीक है जी, आज के एपिसोड में इतना ही। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, अगर आपको याद हो तो अच्छी बात है, अगर याद ना हो तो आप इनका स्क्रीनशॉट लेके भी रख सकते हैं। ठीक है जी, आज के एपिसोड में इतना ही, मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार।